अगर आपको ये विडियो अच्छा लगा तो थैंक्स पर जरूर क्लिक करें और अपना प्यार भेजिए लगा भाल बहाँध करें च्हातुम् हुआ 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 है हुआ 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 है हुआ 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 है हुआ है हुआ हुआ है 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 हुआ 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 है हुआ है जी क्योंके शुक्ला जी आज हमसे बिदाई दे है शुक्ला जी उन लोगों में से है जो आफिस को अपना परिवार और काम को भगवान समझ कर उसकी पूजा करते आए महनिया सेट संपतला जी महनिया साहब और दोस्तों मुझ में अगर मुस्कुरानी की ये बुरी अहदत ना होती तो आज आपका ये प्यार देखकर बिना किसी शर्म लिहास के आपके दर्मयान आपके सामें रोप पड़ता लेकिन मेरा हमेशा ये उसूल रहा है जितनी बड़ी मुसीबत हो जितना बड़ा गम उतनी गहरी मुस्कुराहत दोस्तों मेरी आफिस की जिंदगी एकाउंट्स में गुज़ी है हिसाबों में प्लस माइनस सम्टोटर लेकिन मेरी जिंदगी के हिसाब में कौन सी रकम कहां से आई है वो आप नहीं मैं जानता हूँ आज आपको ये बताने में मुझे जरा सी भी शर्म मैसुस नहीं हो रही कि मेरी इस काम्यावी के खाते में सबसे बड़ा हिस्सा तेरी पत्नी सरोजदी का है मेरी पत्नी का सबसे बड़ा गुण है सहजीता वो आज तक मेरी दूसरी पत्नी को भी सेती है मेरी दूसरी पत्नी यानि मेरा काम है जिसे कभी कभी घुसे में आकर ये सौतन कहती है और आज मैं अपनी इस बीवी को छोड़के जा रहा हूं किस दिल से जा रहा हूं मेरा ही दिल जानता है आपसे एक दोस्ताना मश्वरा है अपने काम को कभी भोज मत समझना है उससे प्यार करना सीखो उसकी उसकी पूजा करना सीखो अब मैं आपसे बिरा लेता हूं अंजाने में मुझसे कोई गलती हो गई हो किसी को कुछ कह दिया हो तो आपना समझ कर मुझे माफ कर देना थांक यू थांक यू फो अवर्यथिग इस्टेटी प्लीज थांक यू नहीं पिताजी मुझे अपने लिए भी एक कॉपी चाहिए पिताजी मुझे भी एक चाहिए मेरे भीया मांग रहे से एक मैं भी मैं अपनी चीचर को दिखाऊंगी अरे भाई तुम तो खामखा लड़ रहे हो हम लोग अभी हैं तुम्हारे पास सुनो जी सुनो जी सीमा बेटी यहां होती तो कितना अच्छा होता आज परिवार के सभी लोग यहां मौजुद है लेकिन वो तुम्हारे प्रभू साहब दी तो नहीं है वो जुरू साइकल रेस में हिस्सा लेने क्या होगा उसे वोल्ड चैंपियन जो बनना है तहां तुरूआ गयाएगा मा का लाड़ला है जो करे सो कम है पिता जी एकदम नवाली हो गया है आजकल किसी की भी नहीं सुनता वे चारा मेरी बहन की एक ही निशानी है मरते मरते हमारे सहारे छोड़ गई थी लेकिन पिता जी हम भी उसके भले के लिए ही तो कह रहे हैं देखो ना काम न काज कम से कमक्त पे खाना ही खाले ठीक है आरे दोस्त बनाता हूँ उसे वाल्ड चैंपिया हो गया उस्ताद? आ बिलकुल हो गया अगर को घोड़ा होता ना तो इन खुबसूरत हाथों को चूम लेगा अरे उस्ताद अपना साइकल भी घोड़े से कम नहीं है रेस में एंटर होगा ना सब लोग मीचे रह जागा वो तो ठीक है लेकिन अगर घोड़े की सावारी कोई गदहा करेगा तो कैसे जीतेगा अरे उस्ताद दोस्तों के आप उनको गाली देता है अब या दोस्त नहीं होता है तो मोटर मैकरी को करके ये तेरी सागी दूस करता है अरे इटलर मैं तो मजा कर रहा था बोलो टाइम कितना हुआ शाबाश आप बेस्ट ओफ लाक अरे पिताजी आप तो कुछ खाए नहीं रहे थोड़े चावल लिखे अरे ने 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 बोहुँ चावल खाखाके तो ये हाल हुआ है भाबी मैं बता हूँ आज पिताजी को खाना क्यों नहीं अच्छ रहा है क्यों कि मातर जी नहीं बनाया हमारे हाँ मितना रस का हूँ ऐसी बात है कितना खा चुका हूँ मैं खाना बहुत ही अच्छा बनाया मैं आपके मन पसे तुरस गुल्ले भी बनाया अच्छा ये रोटी कॉन मुं में थोसता है चली ये ले आओ मीठे के लिए पेट में जगार तो रखनी जाए न अगर शादी की तिन रस्ते में हलवाई की दुकान आ जाती तो शायद आप लंगन मंडवे भी न पहुच पाते न पहुच पाता तो तुम्हे इतनी अच्छी मा कहा से मिलती दरजी जब आपकी शादी हुथी जब हम कहा थे मेरे ये बदार तो मुश्किल है ये लीचे इतने दे लूंगी रजगुला देखी तुन्हे सुभाई तो खाय था अब दरजी को खाने दे चीची बभू बच्चों के मुह से चीन के खाना अच्छा नहीं सिर्फ मुही तुम इठाके मैं लो बिठा पिताजी आपके साफ में खामखास इतने क्या आपता नरेश हमें ये सब इन बच्चों के नसीब से ही मिलता हूँ पिताजी आप हादो ली जे मैंने पान लगा के रख ते रहा है अच्छा बहुत अच्छा बहुत पिताजी दो पैके गोल फ्लेक के लाकर मैंने आपके मेस पर रखती है अच्छा बहुत इसको भी खाए ही लेता हूँ भास भी करदे ये ही की खाए ये क्या कर रही ही माजी हमारे होतेवे आप छुटे बरतन उठाएंगी ये नहीं चुपके से खाना खाते सो जाए वहों के मुह लगता है फिर उनसे सौ बाते सुनता है सुवा बच्चू के कान गेजता कौं मामी मैं हूँ रभू आगया आगया मामी पेट में चुए दोड रहे है तेरे हाथ को क्या हो गया ये बाद में बताऊंगा मामी सबका दिमाग इतना गरम है कि मुझे जूट बोलना पड़ा कि मैंने खाना खा लिया मुझे बड़ी भूग लगी है मामी बड़ी भूग लगी है तुम क्या करो मामा सोजा सोजा तुम्हारा काम नहीं है पहले पेट भर ले बच्चो फिर खबर लेता हूं तेरे चुब भी करो बेचारा सारा दिन का भूगा प्यासा घर आया है लो इसने एक लवस बोला नहीं कि तुम्हे इसकी तरफ हो गई अभी अभी तुम्ही तो शिकायत कर रही थी इसकी वारे मैंने कब की शिकायत रभू तुने बता नहीं ये तेरे हाथ को क्या हो गया आरे कुछ नहीं हुआ मामी वो साला वो त्रिबोन है ना उसने अपनी साइकल में साइकल से भीडा दी बस घर गया राष्टपे जादा चोट तो नहीं लगी ना बिलकुन बिलकुन नहीं अच्छा सरुज तुझा इसके लिए खाना ले थैंक्यू मामा देख प्रभू तु ये साइकल रेस का चटकर छोड़ दे आज जरा सी चोट लगी है कल हाद पाउं तुड़ाएगा देखो मामा तुम बड़ी दूर की सोचते हो इतना सोचना छोड़ दो छोड़ दो जाने जिनगी क्या करेगी इस पांगल के साथ क्या करेगी ले प्रभू खाना खाले थैंक्यू मामी देख प्रभू तु वक्पर आकर खाना खालिया कर फिर तुझे कोई भी कुछ नहीं कहेगा मैंने तुझे हजार बार कहा हके मामी ये दाल तुने बनाई न मुझे चकते ही पता लग गया अरे इन भावियों को फैशन जे फूरसत मिले तब बनाई न खाना और फिर बनाई भी कैसे अभी तक किताब पढ़के बनादी खाना मामी एक बात बताओ ये सब तुम्हारे चर्णों की धूल के बराबर भी नहीं है हाँ अरी क्या चबर चबर कर रहा है खाना आहिस पे चबा चबा कर खा वरना पेट में दर्द उठ जाएगा और बगबग कम मैं बगबग कम करता हूं तुम सिग्रेट कम करो 24 सिग्रेट पी ओगी न दिन में हाँ हाँ तुम खाना खा हाँ हाँ रात बर खासेंगे और डॉक्टर को लाने मुझे जाना पड़ेगा अगय है अरे ये फिर शुरू कर दिया हाँ देखो मामा तुम मुझे शांती से खाने दो गया नहीं मैं कही और जाकर खाता हूं मामा अरे मेरे बात तो सुन तुमने खामाखा बोल दिया बेट्यारे को आराम से खाने दिया होता सरोज, मैं सोचा था तुम सोच नहीं रहे, सिगरेट फुक रहे हो लो भाई, लगता है किसी दिन कमवक्त ये सिगरेट छोड़ने ही पड़े सारी उम्रह में पीछे पड़ी रही, फिर भी यादत नहीं छुटी अब क्या छोड़ोगे? हाँ, तुम कुछ कह रहे थे न? हाँ, वो बातों में भुला दिया न? हाँ, सरज, घूमने चलोगी क्या कहा घूमनी? ये फिली राद गए? हड़ा नहीं भाई मैं कह रहा था क्यों नहीं हम दस बारा दिन के लिए किसी हिल स्टेशन पर चले वापस आएंगे तब तक वो प्रोईटन फंड का पैसा भी मिल जाएंगे चलना है, तो हरी द्वार चलते हैं लो कर लो बात मैं सेर की कह रहा था और तुम तीरो द्यात्रा करवाने पर तुलीवे हो बात सुनो तुम सठिया तो नहीं गए क्या मतलब इतनी अच्छी बात तुमने जिन्दगी ने पहले तो कभी नहीं की देखो सरूर याज मत दिलाओ वनना मुझे गुसा आजाएगा बूल भी पहली बार जब मैंने प्रोग्राम बनाया था तुमने गड़बड कर दी थी मैंने गड़बड कर दी थी अब इसको गड़बड ही तो कहेंगे और नहीं तो क्या कहेंगे मेरे पास सुबूत भी है सुबूत आपके हाथ का लिखा हुआ सुबूत यकिन नहीं हो रहा वह भी लाता है सुनी को मुझे मुझे आपसे कुछ कहना है को शर्माती है मुझे पता केसे चलीए मैंने इसमें लिख दिया है आप पढ़ लिजी अच्छा मैं मा बनने वाली हूँ यह तुम्हारा पहला और आखरी प्रेम पत्र है जो तुमने मुझे लिखा गा तुम्हें अफसोस है इस बत का जरा भी नहीं बल्के खुशी है और पर चिठी पत्र तो वो लोग लिखते हैं जो यह तूसरे सा अलग रहते हैं सरोज भगवान की हम पर बड़ी कृपा रही है जिंदगी के आखरी दिनों तक हम दोनों साथ रहे हैं अब तो ऐसा कुल प्रेम पत्र लिखने का इरादा नहीं है न क्या मतलूब भाई जब मैंने पहली बार बहार जाने का प्रोग्राम बनाया तो तुम्हें यह प्रेम पत्र लिखकर नेदेश को हादर कर दिया दूसरी बार हमारे नमेज जी तश्रीफ ले आये और फिर हमारी सबसे प्यारी गुडिया सीमा जी पधा गिए मैं लास्ट वार निंग रेता हूँ लास्ट वार निंग कोई लड़की सोस्टल में नहीं आईगी कान खोल कर सून लो यह बाइज होस्टल है मिन्स लड़की को नहीं आने चाहिए सारोके माडम नो मिन्स नो और खास तौर पे वो सीमा वो बिजली वो शरारत उसे मैंने यहां देख लिया थे मैं आई कामें फिर लड़की क्या मुसी बत है बाइज बाइज गो कामें आप कौन है मैं अजय की बुआ हूं बेवी जी यह बॉइस होस्टल है यहां लड़की उनका अना मना है मैं लड़की थोड़े हूं मैं तो बुआ हूं बुआ लड़की नहीं होती है क्या बुआ बुआ ही होती है बेटा मैं अंदर जाओ अंदर कहा अजय की कमरे में अजय की कमरे में लड़की नहीं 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 जा सकती आप नहीं जा सकती अंदर आप लड़की है अरे मैं तो बुआ हूँ आप लड़की है, आप अंदा नहीं जा सकती, यहीं ठरिए, मैं उसे बलाता हूं रामो, क्या सर, अजय को बलाओ, और बोला उसकी बुआ उससे मिलने आई है, बहुत अच्छा सब, आप बैचिए अब बताईए, कैसी पढ़ाई चल रहे है मुन्ने की मुन्न्न, मुन्न कहा सा गया वही मेरा मुन्न, यहारा प्यारा मुन्न अजय, बजबنت हम मु kullya है थे आपको बजबन में क्या कहता थे मुर्य, कल्य, कल्य, बढ़ा प्यारा नाम है, कल्यू आजय पढ़ा इती ऑंपामा षरवात है भवाजार करada अरे अपके भॉष थोड़े हूँ मैं तो मेरे मुनाय की भवाज हूँ यह सरर ले हैं गया अजize तुम्हारी भवाज मेरे भवाज मुना कैसा मैं मुनाज जा इस जू क्या किरियी उपढेञा वह को दिन बात मिला है, और भूल गया, मुनना तु मनना ही रहगा औरे, मैं तेरी अफरीका वाली बुट। आपरीका वाली बुट। तु मेरी कै वाला, तु मेरी बुट। त्येका, तु मेरी बुट। बहुत करा र delegates है किसी था? किसी ठासर जीजिए चलो मेरे साथ खाल ले जाए लेकिन से में आपकी परमेशन की मिया एक जाए उडर जाओ जाओ जितते रहो जाए कर दो कान इदर लाओ तुम्हारी बॉआ की आख में कुछ खराबी मौलिम होती है घड़ी घड़ी आख मारती है इस उमर में ये विमर अच्छी नहीं है जली डॉक्टर के पास जाओ और इलाज करवाओ जाओ थैंक्यू सर तुम्हें ये सुजा क्या है? तुमने ये हुजा क्या बना रखता है? अरे देख लो तुम्हें मिलने के लिए क्या-कया फॉपड़ बेनने पदे चाजीयेते रोमयों के लिए क्या था चालालाने मजनु के लिए क्या था अरे वाज तो क्या मैं तुम्हें लिए गादी से पढ़ गादी उज्यू रहने दो जी क्यों जी इसमें कौनसी बात है एक दिन मैं भी लड़की बनकर तुमारे होस्टल में आ धंगूँगा रेली? रेली? बूच अच्छे लगोगे उतर देखो शरम नाम को नहीं बूड़ी गोड़ी लाल लगान मा की उमर की है लेकिन क्या उचलकूट कर रही है अरे ओ जशमेश मा होगी तेरी बापाची हम आपसे बात नहीं कर रहे हैं हम तो इमसे बात कर रहे हैं बैठो अरे ये क्या करते हो? सिमा सबसे पहले अपनी ड्रेस चेंज करो क्यो? अरे तुम्हे ये सब तमाशे अच्छा लगता है क्या? हाँ तुम्हे अच्छा नहीं लगता? ओ सिमा मैंने तो सोना था प्यार में सब कुछ अच्छा लगता है जी हाँ लेकिन ये जरूरी नहीं कि ये सब कुछ किया जाए ठीक है मैं चलती हो उम्र तो प्यार करने की आए आरे बब, आरे बब, तु प्यार करना लगाए मुझसे आखे मिला मैं बता जू मुझसे आखे मिला मैं बता जू अरे तबर तबर दिल कैसे हाथों से चाए मुझसे प्यार करने की आएर है ओ, क्यूं प्यार करना लगाए मुझसे चाए मुझसे आए मुझस प्यार करने का मौसम ज़ाए दियती बाना मचलता ही जाए प्यार कि सांसों में हुआ हलका हलका है प्यार दिल में उचरता ही जाए प्यार करे चरी चरी बाहरों का मौसम बीतन जाए रे आजा के रुट बाहरों की तो आके चाए अर तबर तबर शर्माना तेरा न जाए हर ला हर पे लिखी ये कहानी है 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 सुनने चो हर पहली की दाखानी साथ अपना तो है चार दिन का है ये कहानी है सजियों पुरानी अरे आते आते शोख जावादें ऐसे का अकद आए कोई भी राद ये जाने न पाए मैं जानू क्या जाने के प्यार की ऐसी तस्वीर है तू के प्यार की ऐसी तस्वीर है तू परतो बरतो बर जो प्यार करना सिखाए हारे बर बाबा क्यूं प्यार चलो चलो जल्दी उठो गाड़ी छूटने वाली है पटा जी आप लोग पहली बार बाहर जा रहे हं दोidents Mingberg ज्लिएंगा फिखर्मक किजीए ए q a छले चल चलो kiss a या चलो माझादीagn इस सब्सक्राइब इस कर दियर सीव एपने अच्छा तुम्हाँ चले यहां चलने वाली है नीचे उदर तो उतरता हूं ना अब मामी सामान के पांच ना के हाँ उतरते बाग गिन लीजेगा और सामान पे पूरा ध्यान रखी गा आज कल चोडियां बड़ी होती है अच्छा लेकिन तुम्हाँ तुम्हाँ उतरता हूं उतरता हूं पैसे तो समाल के रखे ना रख लीजेए पैसे रख लीजेए जो बड़े देते हैं और छोटे लेते हैं पैसे बुद्धू मैं तुझे समझ गया बदमाश ये लिए 30 रुप्य है मेरे आने तक काफी है ना 30 है इसकी जुरूर्ट तो नहीं थे उतरता हूं अब उतरता हूं आपजी माशी तरस्के रहा हूं वाणि zosta हाथ रख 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 रखर रख रख राख, मौप लुग ज़ल्दी आजिए लुग आज़ए हूं मौप क्या को तुन lawyer मौ मैं मौमी हम आजएगे तो फिकर लोगत तुम सर्फ भी काई भी थाख भून ए लुग अअ पाज पाजू जब इनकी हृवादी जए रहादी हृवादी जए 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 झाल जए जए है जए हृवादी जए है सब्सक्राइब करते हैं, यह गाड़ी यहां कितने दिन रुकी है, किन में दो दो, चाहे, सब्सक्राइब, मैं जब पानी लेगा दो, हाँ? कितने दो बासी है, कितने वेघकी है, कितने जज़ी, ब माई साहब, माई साहब, वो पानी ने लगे है, गाड़ी चल पड़ी है, वो स्केशिन पूरी राज़ा है, अभी चेंग खीज़ देता हूँ भाई साहब, जुर्माना भरने का एरादा है, मैं सभी आप बाहर रह गया, मैं पहली बार, ट्रेन में सफर नहीं कर रहा हूँ, बहन जी बहुत कशारी है, अब पहरी है, चल आप मैं देखा था, तुम अभी भी मुझसे उतना ही प्यार करती हो या नहीं कर दो कर दो करते हैं, बहुत करते हैं, जी बहुत करते हैं कि अब ह रहा है, भी बहुत कर दोदा वा भी मुझसे उतना है, अजया जी आप क्या मांगा तुने भगवान से भीना मागे ही भगवान ने सब कुछ दे दिया है घर बार पर उसकी दाया दृष्टी बने रहे पर और क्या मांगती अरे इतनी दूर से इतना पैसा खर्श करके हम आए है कुछ नो कुछ तो मांग लेती तब असका मेरे लिए कुछ मांग लेती तुम्हारे लिए? इसमें हास नहीं की कोई बात नहीं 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 वो बात नहीं मैं सोच रही थी बहला भगवान से भगवान के लिए कुछ मांगता है क्या मैं भवान हूँ? मेरे लिए तो हो अच्छा भै ठीक है चडा दो पेड़ पे अच्छा अच्छा बहुत दर्द हो रहा है इस उंब्र में सेर को निकलोगी यही तो होगा उस पर मेरे जोडों का दर्द है मैं पाउनवन छी पाप लगेगा याज तुम बहुत सारी चीज़ें खरीड लाई हो क्या-क्या है यही बहुं के लिए साड़ियां बेटों के लिए कपड़े निकी गुड़ू चंदू के लिए यह कपड़े मैंने तो सर्फ एक ही चीज़ खरीडी है इदे यह साड़ी तुम्हारे लिए कैसी लगी है तो बड़ी अच्छी लेकिन तुम अपने में कुछ निलाए सरोज यह सब अपना ही तो है ऩुम्हार तुम्हार थे की लड़े यह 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 पिताजी आपने वो ओफिस के पेपर वगरा तो रख लिया ना? यहां मैठे रख लिया, अभी तक मेरी अदश कंजर नहीं हुए मतलब है हम में से कोई एक आपके साथ चलता तो ठीक रहता नहीं नहीं टैक्सी अभी तक आया नहीं आपने प्रभू को टैक्सी लान भीजाया था तो बस आ चूकी टैक्सी पिता जी मैंचा के लिया हूँ? अरे, प्रभू को आ इंगा अरे प्रभू तो आ ही गया मामा टैक्सी इस ही थे बुर्दा जा पिता जी चहाता लोगने जाहिए तुम्हारा क्या ख्याल है? पिताची को कितना रुपए मिलेगा? मेरे ख्याल में पचासदार तक तुम मिलना चाहिए तो समझो कि मेरे मन के मुराद पुरी होगी क्या मतलब? क्यों? भूल गया? तुमने कहा था ना कि तुम मुझे एक फ्लैक खरीड दोगी? कहा तो था, मगर इन पैसो में रमेश का भी तो हिस्से रहे रमेश का हिस्सा? रमेश के पास तो अच्छा खासा काम है, रहने को घर है तो पैसो का क्या करेगा? मुझे कश्मी ले चलोगे न? मैं तो रुपया लेकर कोई बिजनस शुरू करूँ प्लरकी में क्या रखा है? एक बार बताओ, तुम्हारे बड़े भहिया बहुत हुश्यार है वो जरूर पीता जी को कोई उल्टी पट्टी पढ़ा देंगे मैं भी दूद्ध पीता बच्चा नहीं हूँ सच क्या रहा हूँ? सुनो, पीताजी को आने तो मैं उने समझा दूगा एक बार मेरा बिजनस चल निकला फिर हम लोग हर साल कश्मी जाय करेंगा सच आजाओ बच्चो दादेजी दादेजी आओ सब दादेजी आजाँ दादेजी अमारे लिए क्या लाए बेते, सब के लिए लाया हूँ यह देखो चॉकलेट तुमारे लिए यह तुमारे लिए तुमारे लिए भी है यह लोग और बेते, यह तुमारे लिए कहरम बोड भी लाया हूँ अरे क्यों परेशान कर रहे हो दादेजी को देखते नहीं ठक्कर आये जो जाके बाहर खेलो और बहु यह तुमारे लिए साडी है और यह छोटी भू अहाँ आगे आप हम लोग का कितना खेल रखते हैं पिताजी सब ओफिस के काम ठीक ठाक हो गया हाँ नरेश क्या बताओ आज ओफिस वालों का प्यार देखकर आखे मराई जब मैं वाह पहुंचा तो सारे काखजात तयार थे सिर्फ दस्तखत करने की देद थे आज वो रिष्टा भी तोड़ा यह पिताजी ठगे होंगे उनके लिए चाई बाई तो ले आओ हाँ वह चाई पीने की बहुत इच्छा बहुत इच्छा थेर भाभी मैं लेकर आती है सार चलो सीमा की मा का है यह रही सीमा की मा आने में इतनी देर कर दी कुशल से सब काम हो गया न हाँ हो गया यू समझो गंगा ना आया पिता जी पैसे किते मिले कुल मिला कि 41,000 और 500 कुछ ऐसी रकम थे मैंने सोचा यह लक्षमी देवी बड़ी चंचल है आज यहां तो कल वहां फारण उनको उनके घर पहुचा दो क्या मतलब बस बेटी यह समझो इज़त गिरवी रखे थी आज छुड़ा लाया हूँ अब मैं चैन की सांस ले सकता हूँ बेटा जी आप क्या कह रहे हैं कुछ समझ में नहीं आया देखो बेटे मेरी जिन्गी एक खुली किताब है मैंने आज तक जो भी चार पेसे कमाये हैं इमानदारी के थे पूरे नहीं पढ़ते थे तुम्हारी पढ़ाई रमेश की पढ़ाई तुम दोनों की शादी आये दिन का खर्चा पिठे कर्ज लेना पड़ता है आज मैं सबसे पहले उस रकम से सारा खर्जा चुका आया हूँ मैंने कोई बुरा तो नहीं किया ठीक है आप घर के बड़े हैं तुमने बहुत अच्छा किया कर्ज सबसे बड़ी लानत है सच मुझे आज तुम गंगा नहाए बस अब सीमा बेटी के हाथ पिले करने है तुम कैसी बातें कर रही हो सरूज अरे हमारे दो दो जवान कमाव बेटे हैं तुम देख ले न ये किस धुमधाम से अपनी बैंक की शादी करेंगे देखो वाई हमसे जो हो सका हमने कर दिया अब इस घर का सारा बोज हमारे ये दोनों बेटे समा लेंगे क्या सोच रहे हैं मैं ही सोच रही हूं अजय है कि तुम्हारे माता पिता ने ना तो मुझे कभी देखा है और ना ही मेरे बारे में कुछ जानते है देखा तुने हैं लेकिन जानते जरूर है वो कैसे अपने हर खत्मे में तुम्हारे बादर में लिखता रहता हूं नहीं वो मुझे पसंद कर लेंगे तुम मेरे माता पितर कुछ जानती नहीं गरीब जरूर है बहुत पड़ा गिल है उनका लेकिन शादी से पर एक बार सोच लो हमारे घर में रूखासु का खाना पड़ेगा सारा काम घर का खुद करना पड़ेगा और एकी कम्रे में सबके साथ रहना पड़ेगा यह मुझे पसंद नहीं क्या मतलब एकी कम्रे में रहना मुझे बिल्कुल पसंद नहीं तो भीर कहा रहने ये ख्वाब देख रही हो तुम्हारे दिल में अरे क्या मरियल चक्तु की तरह धेरे धेरे चल रहे हो तेस नहीं चल सकते हो क्या मुझे कौन सा भूस हा रहा रहा जो भागता पिरू तुम्हें मुटाबा कम करने से भागो पता नहीं बत्पर में तुम्हारी मा ने तुम्हें क्या करूई चीज किलाई कभी भी तुम्हारे मुझे मीठी बात नहीं निकली और तुम्हारे मुझे फूल बरतते है अचला हटोगे मैं तुम्हारे मुझे नहीं लपने मुझे मत लगो अजी सुनते हो क्या है जरॉशा एक्सरसाइज ही नहीं करने देते अरे शुकला जी कहा वो आओ उधर मिलके आते अरे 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 लेकिन दाजी माची मारी थुड़ी खेल लेगी थी ने अरुटी खर रेख़ए अच्छा जा तुमोटे बस तुमने क्रिकेट से तो आउट कर दिया, जिनकी सा आउट मत करना, वाँ शुक्ला वाँ, नमस्ते बाभी, जब आणी में टीम बनाई आपे में खेल रहा हूँ, बड़े खुछ नतीम हो यार, डॉक्टर तुम भी खेला करो, सेहत के लिए बहुत अच्छा होता है, बाल बच ये तो बता तब ये पगरा कैसी है, भगवान की दया है भावी, अब तो रिटायर हो गया हूँ, बस ये छोटा सा संसाल है, भगवान का दिया हुआ सब कुछ है, इससे बड़ा स्वर्ग और क्या होगा, सच कह रही हो भवावी, मैं तो नर्क में जी रही हूँ, क्यों छोड़ो डॉक्तर, चलो घर चलते हैं, एक कप चाय हो जाए, नहीं वे अभी तो नहीं, अभी चलते हैं, अभी तो ज़रा इनको एक्सराइब करनी है, अरे धन्यो महराज, उढ़ जाओ, अच्छा बही, अच्छा जी, आओ बच्छो, घर चलते हैं, आओ, पहलो चप्पर दादाजी, आपके चप्पर, क्या बात है, सब चुपचाफ है, कोई बोल नहीं रहा, तो खाना क्यों नहीं था रहा? पहलो खाना क्यों मैं नहीं था रहा, खाना क्या क्रादा, था रहा, चांदन, जो खाना थालियं पढ़ाये, चुपचाब खाले, पैन्धिकों था रहा, तुम आपड भी है कसाई, बच्छे को क्या कई इस्तर मारते हैं, प्रभू, तुमको बीच्पर बोलनने के लिए क्स मामी, मामा के खाने में बहा ले इदद है? चावल में वहू, खाना पकाते वक्त ध्यान रखा करो नहाज लेता हूँ मुझे तो आज भूत नहीं मामा, तुमने कुछ कहा है क्या? सब लोग तो ऐसे खाना खा रहे थे जैसे वोटल में खा रहे हो तो चुप रहा है, अपना काम कर अपना काम दो हो गया हाउस फुल लेकिन मामा चुप तुम अपने बाल बच्चों को लेकर बंबई से लिजाओगे? अरे इनके अपने हाथ में थोड़ी है, ऑफिस से ट्रांसफ़र हुआ है सुदा मुझे बात करने दो रमेश ट्रांसफ़र की खाबर सुनकर मुझे भी हरानी हुई थी नहीं मैं इसके हक में था हमारा गुजारा कैसे होगा? हमें खुद मालूम नहीं लेकिन भाया, तुम हमारी हालत तु जानती हो न पिता जी के रिटायर होते ही, हम दोनों इस खर का खर्च चलाते हैं अब तुम भी चले जाओगे, तु सारे खर का खर्चा कैसे चलेगा? हम लोग हैं, पिता जी हैं, मा हैं, और प्रभू भी है अरे भी हमारी कौन सी वहां मिल चल रही है? और फिर बंबई का खर्चा तु यहां से दस गुना ज्यादा है आप लोगों का गुजारा तो कैसे भी हो जाएगा? लेकिन हम लोग भू के मर जाएगे, तो हम क्या कर सकते हैं? हम लोग भी तो मजबूर हैं? भावी, तुम सनगने की कोशिश नहीं कर रही हो रमेश, लेट उस बी प्रैक्टिकल इस प्रॉब्रम को हम दोनों कोई सॉल्व करना है मुझे मालूम है इस समय तुम इस पॉजिशन पे नहीं हो के मा और पिताजु को अपने साथ रख सको और इस वक्त मैं भी इस पॉजिशन पे नहीं को तोनों को अपने साथ ले जा सको इसका एक ही तरीका है तुम पिताजुक अपने साथ कुछ दिन खिली रख लो और मा को मैं ले जा दो मैं चाहती हूँ इस दीवाली पर बहु को कंगन बनवा दू मुझे मेरा हार है न उसे तुलबा कर बनवाऊंगी मेरी तो अब उमर नहीं रही वो हुए पहनेंगी तो अच्छा लगेगा लेकिन आप नरेश नमी से कहना नहीं वरना वो मना कर देंगे कहेंगे नहीं मा वो तुमारा हाँ पिताजी आओ बेठो पिताजी वो नरेश भीया ने कुछ बात किया आपसे नहीं तो कौनसी बात विवेशज तु यहाँ बैठहो क्या बात है वीट hairy विवेश तुमने किताजी से बात नहीं कि नहीं भीआ कश बताओ तू सही बात क्या है कहो तू बेटी मैं थ्रक्क्र हो गई है यह तो बदी खुश हो गई है यह तो बड़ी खुशी की बात है लेकिन मुझे रहना भी होई होगा अरे यह तो और भी खुशी की बात है तेरा अपना घर होगा लेकिन तुम बूप उला के क्यों बैठो मैं बताती हूँ वो हमें छोड़ कर जाना नहीं चाहता अरे पगले बंबई कौनसा दूर है जब भी जी उदास हो जाए गाली पकड़ कर चली आना वो तो चीख हमा लेकिन नरेश भीया चाहते हैं कि तुम भी उनके साथ जाओ मैं बंबई जाओंगी और तेरे पिता जी यही रहेंगे हा मा पिता जी को यही रहना होगा पिता जी आप तो जानते हैं मेरे तंसा बहुत कम है मैं सब कर खर्चा कैसे उठा सकूँगा हम नों तो सिर्फ खर्च बातने के लिए सब कर रहे हैं और वो भी कुछी दिनों के लिए कुछी दिनों के लिए कुछी दिनों के लिए तुम हम दोनों को नहीं रख सकते हैं हम बोज हो गए हैं क्या हाँ पच्चीस साल तक हम दोनों ने साथ मिलकर तुम लोगों को पाला पौसा बड़ा किया और अब तुम सब मिलकर हम दोनों को कुछ सालों के लिए साथ नहीं रख सकते पिता जी आप घलत समझ रहे हैं आज कल की महंगाई देखते हैं मैं तो भूली गया था अब मैं कमाता नहीं हूँ न हम दोनों का खर्च हमारे बेटों पर है सरोज अब हम अपने बेटों के मोताज हो गये है तुम लोग इस उमर में हम दोनों को अलग करोगे मेरे बिना इनको कितनी तकलीफ होगी इनका खाल को रखेगा हमारे भी मजबूर या अकर नहीं रहने दोस्टरोश अब इनने कुछ भी कहने की ज़रूर नहीं यह पहले से ही फैसला कर चुके है इसमें इनका भी कुल कुसूर नहीं हमारा दूरबाग यह है कि हम दोनों अभी अभी तक जिन्दा हैं और वह भी यह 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 दिन देखने के लिए ठीके बैटा जो तुम्हें सही लगे वही करो अब तु तुम्हें इस घर के बढ़े हो समाल के रखना उस बाई जो सुदा कितने ना काया बाई प्रभू साला समाल आगे ना ठीक से किलना देखो तुम अपना खायल रखना सर्दी शुरू होने वाली है मैंने तुम्हारे सारे गरम कपड़े इस पेटी में रख दिये हैं ताके तुम्हें धूड़ना न पड़े तुम्हें भी तु जोड़ों का दर्शुरू हो जाता है दवा हमेशा पास रखना तुम मेरी चिंता मत करो तुम्हें कुछ याद नहीं रहता और हाँ तुम्हारी याददाश के लिए मैंने इसमें साब लिग दिया है अगर भूल जाओ तो एक बार पढ़ लेना जाओ क्यों जे लेना पुल्मा जाओ क्यों जाओ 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 तुम्हें शिकायक थे ना, कि मैं खत नहीं लिखती, अब मैं और आपते खत लिखा करोगी हाँ सरोश, अब चिठी कहीं तो सहरा ले गया है मा, चलो, तेर हो रही है अरे, चद्दू कहा है चद्दू, चद्दू, जादी कह पाउचू इटरो गुरनी गष्ट जब रहा गजए, चद्दू प्राष्पेल पाल गेजिए पेताजी कर ख्यालत ला है? अच्छा कितने बड़िया फटग्रास आई है अच्छा प्राष्पेल लागली सर्थ दून्यावा धन्यावा है हुआ सॐन्याव स्थाष करता है कि आप्राइब अारी आपस्पूर। क्यों, क्या हुआ? मेरे माता, पिता, जो जिन्दगनी कभी पलबर के लिए लगने हुए मेरे भायों ने उनका बटवार कग दिया लेकिन जहां तक मैंने पड़ा है, वहां तक तु लिखा है कि वह बहुत होश है, छोटी बहुँ उनका बहुत ख्याल रखती है मैं वह पड़ी मजए, जो इस ख़त में नहीं लिखा है हाँ, सीमा, तुम ठीक कहती हो क्या पथर का कलेजा होगा उनका माबाप जो बच्चों के लिए करते हैं, अगर हम साथ जनुब भी लेने ना तो उनका करदा नहीं चुगा सकते हैं और पिर इस उमर में तो उन्हें आराम की, सेवा की एक दुसरी के साथ ही जरूर थी अजय, मेरे पीताजी मुसे बहुत प्यार करते हैं उन्होंने अपना पेट काट काट कर, मुझे आप पढ़ने के लिए भेजा था मैं तुम्हार दर समझता हूं सीमा अजय, मैं सिम्कन के बाद पढ़ाई छोड़ दूगी अब वो मेरा खच कैसे बदश करेंगे ना जाने उपर क्या खुजरती होगी भभी, मामा को चाय दी देदी माद दी जी का पतमी जी जब मामा कमाता था, तो अख बार सबसे पहले वो पढ़ता था सबसे पहले चाय वो पीता था और अभी प्रभू तुझे कितनी बार कहा है, मेरे लिए जगड़ा मत किया करें पर मामा ये क्या दरीका है प्रभू देखा, बिना चाय पी ही वो ऑफिस चल गए पिताजी को तो कहीं नहीं जाना है, मैं उनी के लिए चाय बना रही थी तो कौन सा ऐसान कर रही थी अगर मामी यहां पे होती तो तुम्हारे हाथ की चाय मामा को कभी नहीं पीने देता कितना खयार रखती थी मामी मामा का है न मामा पता नहीं यह फनी चाय वाला कब अरे माजी यह सबजे तो सब ऐसी पड़ी अब क्या होगा नीकी गुड्डू का नाश्ता तयार कर रही हूं बहू उनकी बहस नहीं कर जाएगी माजी मैं क्या करूँ इनको भी फनी चाय आज ही मंगवाना था बस बिना पुछे हुकम चला देते हैं मैं क्या करूँ मेरे दो हाथ तो है बहू तुम उधर का ध्यान दो मैं सब कर लूँगी देखा भूल गई नहीं बढ़ों के लिए डाल पिस नी थी वोड़ों मैंने सूबच चार बज़े उड़कर पिस दी थी क्यू माजी आज मेरी इज़त आपके हाथ है पिछले हाथे जब मिसिस पन्या के हाथ काट का सशिन था तब उन्होंने इतनी चीज़े बनाई थी कि खा खा के मर गए थी अब बपन कहा इतनी सब चीज़े बना सकते है तरह भी दिखावे के लिए ना चार पांच चीज़े तो बनानी ही पड़ेंगी ममी ममी पापा बलते शामान आ गया ओफो इस घर में तो एक मिनिट का चाय ने एक अब चाय तो पिने दो तुझा मैं आती हूँ तब नाश्ता अरे-अरे-अरे आज अपने हाँ कुछ महमान आज आज आपकी किदी बाठी है शुकर है आपको याद तो अरे ये पिताची की तस्वीर हाँ किस ने रखी मा ने रखी होगी तो आप एक काम करो प्लीज ये ले जाके मा के कमरे में रख तो नाई सुदा इसे यही रहने दो खाम खाम आको दुख पहुचेगा भई मैं रखने के लिए कहा मना करती हूँ लेकिन डालिंग हर चीज के अपनी जगा होती है अब आप ही देखो देखो न ये फ्रेम कितना पुराना है यह अच्छा लगीगा यहाँ तो है ना अच्छी लगीगी देखो हाँ यह रही आपके तस्वीर और यहाँ पर मेरी तस्वीर शादी से पहले मैं कितने खुबसूरत लगती थी वह तो अब भी लगती हो रहने दो बच्चों के बाद तो मेरी फिगरी खराब हो गई है ऐसा करो तुम फिगर्ड जोइन कर लो, फिगर्ड देखके तो मैंने तुम से शादी की तुम से शादी की तुम चलो तविछा काम करो अच्छा मैं चलता मुझे देर हुरी है चलता क्या कुटा बैटे, पिताजी की तस्वीर माजी, पता ने किसने इतनी लापरवाई से इतने कोने पर रगती थी, मिरा हाथ लगा और किर पड़ी वहू, ऐसा भी क्या हम भी घर का काम काज करते हैं हमसे तो कभी घर की कोई किज नहीं तूटी ऐसा भी क्या गजब हो गया माजी कांची तो तूटा है, तस्वीर को तो कुछ नहीं हुआ मैंने आ फ्रेम लगवा दूँगी माजीफो, खुल निकलाया तुम रेंगें सुल उठा लेगे, और दबालागा अरे कुछ नहीं हुआ बैटे तुम तयार हो जाओ तुम्हारे ओफिस का वक्त हो चुका है मा तुम घबरों ने मैं नया फ्रेम लगवा दूँगा रहने दे बैटे नहीं तस्वीर दीजे रहने दो बहु नया फ्रेम लगाने से तस्वीर नहीं तो नहीं हो जाएगी फिर मुझे फ्रेम का क्या करना रस्वीर तो है बस परली यहीं काफी है यह लो बहुत डेर रुपया यह एक रुपया और यह आठान है पिता जी मैने आपको तीस रुपय दिये थे यह हिसाब तो सिर्शभीस रुपो का है यह हाँ मैंने दो पैगेट सिग्रेट के खरीद लिये थे तुम तो जानती हो बेटी यह कमवक्त ऐसी आदत है चाहने पर भी नहीं चूटती पिता जी आपको कुछ तो सोचना चाहिए के खाने वाले चार-चार और कमाने वाला एक इस वेरा पैसाफार को खर्च होता रहा तो घर कैसे चलेगा और सनौस भाई पैट की घरबर है भाई यह पैट की घरबर हुई के दस बिमारिया और साथ आ जाती है और उपर से यह तिन तिन पैकेट सिग्रेट के नहीं डाक्टर मुझे कुछ नहीं हुआ है दरसल बात यह है कि मैं क्या वो मैं शर्माव नहीं भाई और भी डाक्टर होने के साथ-साथ मैं तुमरा दोस्त भी हूँ डाक्टर मुझे एक फोन करना है तो इसमें पूझने की क्या बात है लोकल कॉल नहीं बॉम्बे कॉल करना है बंबई अच्छा अच्छा भावी की याद आ रही है बत्मन की आदब गई नहीं तुमारी यार मेरे तुम तो भावी के लिए ऐसे तरप रहो जैसे अभी अभी ब्या के लाया इसमें खासने की कोई बात नहीं है भावी सिग्रेट कम करो सिग्रेट कम करो एक बात और है डॉक्तर वहां बोलो इस कॉल के लिए मेरे पास इसमत पैसे नहीं है शुकला तुमने मुझे समझ क्या रखा है यह कोई सरकारी टेलीफोन बावन नहीं है नहीं किसी बनिया के दुकान तुम मेरे दोस्तों यार इतने छोटी बात करने से पहले जरा सोज तो लिया होता माफ करना डॉक्तर खरीबी में कपडे का धामन तो क्या दिल का धामन भी बहुत तंग हो जाता मैं समझता हूँ ऐ भाली मानस सुनते हो अरे सुनते हो कर नहीं राम राम क्यों गला फार फार चिला रहे है बोलो क्या काम है अरे भई ऐसे ही आवाज दे दी तुमारी सुरत देखे घंटा भर बीट चला था इस लिए मालुम करने के लिए के तुम इधर ही हो ना अरे इधर ही नहीं हूँ तो और कहा भाग गई थी जब जमानी में नहीं भागी तो बुहापे में क्या रखा है? वो तो मैं जानता हूँ कुछ नहीं रखा, मगर चाय तो बना सकती हो, शुकला जी आया है हे भगवान, एक कफ चाय बनवाने के लिए इतना लंबर चवारा मान सुनाने क्या जरूरत थी मैं जानता हूँ, तुम फोन करने के लिए बेताब हो रहे होगे दो मिनिट की बात है, तुमारी भावी चाय बना के आती होगी जब तक गफचप माते है, आओ बैट अलो, मिस्स पांडिया ने तो पताना देने की कसम खा रखी है इनके हाथ के नीचे बैटके ना मैंने अपना सप्तिया नाज कर लिया तुन लो, शेशी, मैं तो खेल में अनाडी हूँ कभी कभी तुजो के ने ठेक देती हूँ लगता है मिस्स पांडिया नाज भाई खाईए देख न, अब ये बरतन कोई नही उठाएगा इस घर में काम करने वाला कोई है ही नहीं जब तक 10 बाद ना चीखो, कोई सुनता ही नहीं उठाए देती हूँ, उठाए देती हूँ चलना रमा कितनी देद लगाती है मुझे नहीं चलना है मिस्स पंड़ा को चलना है चलने भई भाई कुछ कहो सुधा, तुम्हारी नौकरानी में दही बड़े कमाल के बनाए हैं विल्कुल सुधा, तहीं से चोरे की आदत तुनहीं तोड़ो, तोड़ो, सब बरतन तोड़ो, एक मेरे सरके भी फोड़ो जाने दे सुधा, जारी गुठ्धी है यही तो चाहिए था कप से बैटी थी एक पत्ते पे चलो गिनो, चुक्ती होगी, तुमसे चार जोकर लिए बैटी थी ठोले हैं तुले हैं मैं तुम्हारी रही है जान मेरी, मेरे पती की तरह लाखों नी कमा था बिचारे दफतर में कलम गिस्ता है चलो गिनो, मैं देखते हूँ फोन चलो गिनो, मैं देखते हूँ फोन चलो, विस्वा हलो हाँ जी जी एक मिनिट गुदूनिकी तुम्हारी दादाजी का फोन है अंदर से बुलाओ हालो चलो चलो वान की में? कितने में? राश घ्राव ली utilizar किसी थी हई खाते ही हलो सलोज हाँ मैं मैं बोल रही हूँ हाँ हाँ अच्छी ही हूँ हाँ मेंके बुल भी अच्छे है सुनो बहु और नरेश तुम्हारा खाल तुरसा है न अहाँ खाल न हाँ खाने पिने के सिवा और कुछ कामे नहीं दिन भद चोकड़ी मार कर बैखे रहती हूँ और आप तो ठीक है ना मोजे क्या हो सकता है एकदम मस्त राम की तरह जिनकी गुजा रहा हूँ मैं जूट तो नहीं बोल रहे हूँ ना मेरा दिल रखने के लिए सरुष तुम जानती हो मैं कभी जूट नहीं बोलता खाओ मेरी कसम तुम औरतों की यही मुसिबत है बाद बाद पर कसम दिलाती हो खाओ मेरे सर की कसम बबब तुम्हारी कसम बस सरुष तुम वहां अकेली कैसे रहती होगी कभी अलग नहीं होए ना हम बोला पहली बाद सारे दिन एक जैसे नहीं रहते जी किसको दोश्टों के थोड़ी दिन तुरे गए है क्या हुआ तुम्हारी तबियत तुठीक है ना खास रही हो नहीं नहीं मुझे कुछ नहीं हुआ मैं ठीक हूँ सुनो ठंच शुरू हो गई है टंच से कोट निकाल कर पहन लेना और उसमेना मॉफलर भी पढ़ा है सुन रहे हो ना और देखो नंगे पर घर में कभी ने गुमना मुझे पहन कर रखना सुन रहे हो ना तुम्हें चिठी क्यों ने लिखी तुम्हें तु मालूम है मुझे चिंता लगी रहती है सुनो सरोज मैं किसी तरह कल बॉंबे आ रहा हूँ क्या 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 तुम तुम आ रहे हो तुम आ ये बिना जी नहीं लगता मेरा ज़रूरा ना ज़रूरा ना एक नजर देखते को मन करता है क्या क्या क्यों फोल हाँ क्यों फोल क्यों सुदा ये अच्छे नहीं किया तुमने जाने अंजाने हंडे क्या कुछ कहगी सुदा हं नए फैशन के जरूर है मगर अपने सास को नौकानी नहीं समझते क्यशल क्यों पेज़ी पूल हाँ दादीमा, दादीमा, तुमको पत्थे खिलने आते हैं? नहीं, बेटी देखो, मैं बताती हूं ये बाच्छा, ये रानी, ये गुलाम ये पापा, मामी, तुम . . . . . . . . . जमेश, जी पिताजी, पेटे कुछ पैसों की जरूद आप पड़ी है, पिताजी आपको पैसों की क्या जरूद पड़ी, पेटे सोच रहा था मैं, बंबे हूँ, बच्चों की सुलद देखनो, और तुमारी मा से नहीं मिलाँगा, आज ही तो आपने मा से फोन पर बात की है, और फिर मा कोई पराए घर में थोड़ी रहती है, नरिश भी या के पास रहती है, फिर भी बेटे में, पिताजी, इस महीने तो बिलकुल गुंजाश नहीं, आप तो घर का खर्चा देख ही रहे अगले महीने में मैं जरूर कर दूँगा, अच्छा करिंगा तो फिर में कोई चृवा मामा जी ओ मामा जी अरे बोले सारे गामा जी अरे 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 अपने सब हमसे दो केलो अरे अरे हमसे खुशिया ले लो मामा जी ओ दादा जी देखो हते हते कब दुप अजये चू चू बुड़न चू ऐ बुड़न चू बुड़न चू हुआ हुआ है बगिया में तो कोई है मेरे घर में है कवा कल जो भीगी दिली थे अज बन गए रे हुआ ओ मामा जी दादा जी देखो शेर बनोगे हुआ होगा छू छू पूरंचू मामा जी ओ मामा जी दोले तारे गामा जी मामा जी ओ मामा जी दोले तारे गामा जी अरे हस्तो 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 वर ना कर देंगे हंगा मा जी पर रे ना क्व़रा जी दोले पिन दोले दोले परों धारे प्मे कर दोले लिजिए दोले दोले को शीओन दोले हसना तुम से तीखा है तुम को हसा के छोड़ेंगे तुम ना हसे जो मामा जी तो हम भी रो देंगे ओ मामा जी ओ डाता जी देखो हो जाएगी अपनी खुषी भी छूँँ भूडन छूँँ मामा जी ओ मामा जी पोले तारे गामा जी अरे अपने सब हम से दो अरे हम से खुशियां ले लो ओ मामा जी ओ दादा जी देखो हते हते सब्द को जाए छू छू भूड़न छू ये उड़न छू पूलन छू़न छू़न हम язवे बढ़ी चुशियां टू़सियों चुशियां गुशियां को देखो हम से खुश बढ़न रवूबनक जी खुशियों गनाल कुशियों, चुशियों ओनाल फडी ओमी कुशियों thank you आ जताव हैं मामी प्रबुटू जीते रहो बेटे तेरे मामा नहीं आये अरे वो तो आई रहे थे लेकिन मैने तुझे बहुत दिन से देखा नहीं था बस इसलिए साइकल पकड़ियों चलाया ये उंगली को क्या हुआ ओ ये तरकारी काट लही थी ना जरा सी चोट आगे तेरा हाथ तो बुखार से तपना है प्रभू तुझे आज दो मिनिट नहीं हुए अपने मामा की तरह सवाल करना शुरू कर दिया पहले ये तो बता तेरे मामा की तबियत कैसी है बहुत मज़े में है अकबार पढ़ते हैं चाय पीते हैं अपनी ब्रैंड का सूटा लगाते हैं अरे गीता का पाड़ भी करते हैं लेकिन तेरी हालत देकर तो लग रहा है के लाडो रानी खूब सेवा कर रही है तो अधी प्रभू तु ज्यादा बगबग मत कर तो अनर्थ हो जाएगा तो अंधा चाय वाँ नोकरों का कमरा खाली करके दे दिया आपको पुलाड साब घर पे है प्रभू मैंने तुझे मना किया है मामी क्या तु मुझे अंदा समझती है मुझे पागल समझती है मैं इतना पागल नहीं हू तेरी सूरत तेरे कपड़े देखिए तेरे प्रभू तो अपने मामा से कुछ ना कहना क्यों मैं मामा से सब कहूंगा सब कुछ कहूंगा दे प्रभू तुझे मेरे सर की कसम अगर तुने इस बारे में अपने मामा से कुछ भी कहा ठीक है मैं कुछ नहीं कहूंगा जो देखा है जो समझा है कुछ नहीं कहूंगा लेकिन वो लाड सापके बच्चे को दो हाथ दिखा के जाऊंगा प्रभू, प्रभू सुन तो नरेश नरेश कौन है प्रभू, तुम कब है खूब सेवा कर रहे हो अपनी माँ की चार दिन में क्या हाल बना दिया शर्ब नहीं आती तुम कौन हो जो बोलने वाले वाव, वाव, बंबई आते ही खून सफेद हो गया आज मैं कौन होता हूँ कल अपनी माँ खो बचाने से इनका जोगे काम करो, सारी जिंड़े की परफ़ बच बने रहे अभी एक पैसी कमाई किया है हमारा ही खाते रहे अरे तुम मुझे क्या खिला máximo goo, अपने मामा ममी का खाता रा हूँ वह कमते रहे, और खिलाते रहे तुम अपने माबाप को नहीं खिला सके मुझे खिलाओगे राम सिता की जोडी को अलग रहा मुझे खिलाओगे अब जुबान मत खोला नहीं तर ठपड़ दुआ अरे देखता हूं मेरे भी दो हाथ है जोरू के घुलाम रामु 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 आप चीजा, आप चीजा, तुम्हार बेटा नहीं, मैं कोई नि, मैं तुम्हार बेटा नहीं, तुम्हार बेटा नहीं हम हम सारे को आए है लो रोकर चले है हम देखो हस्ते हस्ते सब सुक हो गया छो फुरन छो पुरन छो पुरन छो पुरन छो जब देखो बगायर बताये चले जाते हो इधर मैं परिशामेता हूँ दिन भर गुमना आवारा गर्दी करो ना किसी का डर ना किसी का लिहास अच्छा बताओ कहां गयते तुम अरे बक्ते क्यों नहीं हो कहां गयते तुम बंबई गयता बंबई गयता तो बंबई गयता हम हम चले में साथ इधर आ बैज अपनी मामी से मिला था नहीं मिला अरे फिर बोलता क्यों नहीं कैसे तुम्हारे वामी कोई तक्रीर तो नहीं उसे अरे ये गते की तरह सर क्या हिला रा बोलता क्यों नहीं मामी मामी इस भैट क्या मतला तब ये तो ठीक है ना उसकी अगर हुआ क्या उसे नहीं कोई खास बात नहीं लेकिन मामी को तुम्हारी हर वक्त चिंता लगी रहती है ये बोलने ही सकता था तु कैसे बोलता बोलने से कसम डूट जाती ना इसलिए लिके दिया है तुम तु समझते नहीं हो मामा प्रभू देखो कल सुबे चंदू की फीज भरनी है याज से मुझसे ले लेना बना जुर्माना बना बना पड़ेगा समझे भूलना नहीं जुर्माना बना पड़े जाके स्कूल में फीज भर दो इस प्रभू अचालक क्यों भाई अपनी पत्मी से मिलने के लिए किसी की इजासत लेनी पड़ती है क्या वाँ अब तो तुम शहर की हो गई हो बस हमें गाओं के रहे का है हमारे सुपूत और बड़ी वो का है बाजर गये हैं आते ही होंगे और अपने गुड़ू और निकी दिखाए नहीं दे रहे वो बाहर खेल रहे हैं अच्छा सब बाहर गूमने चले गए और तुम यहां अकेली काम करें सुनो तुम सफर में खग गए होगी आओ मैं तुमारे लिए चाय बनाती हूँ आओ कहाँ अजय भाई इतना वड़िया कबरा है और तुम मुझे रसुई गर में ले जा रही है और सुनो इतने पैसे खर्च करके मैं यहां चाय पीने नहीं तुम से मिलने आया हूँ तुम से बाते करने आया हूँ हाँ मैं भी तो यही चाहती हूँ कि तुम थोड़ी दिन मेरे पास बैठो आओ आओ तो सही चलो कैसे हो तुम अच्छा हूँ रभू बता रहा था तुम कैसे हूँ अच्छी हूँ पेहिनो दिवसाहा गता सच मुझ अब हमारे वो दिल में ही रहे एक बात मेरी समझ भी नहीं आ रही सबूज अपने बच्चों पर विश्वास करके हमने कोई गलती तो नहीं की कुछ फाइदा है यही समझ लो अपनी किसमत में सुख नहीं लिखा था चाहो तो समय का फिर समझ लो हाँ सबूज हम अपनी जिन्दी जी चुकी है लेकिन सबूज मुझे इस बात का घम नहीं है कि मुझे वक्त पे चाहे नहीं मिलती लोटी अच्छी नहीं सिग्रेट के टुक्रे करकर के पीने परते हैं मैं सारे घम बरदाश का सुनता हूं सारी तकलीफ है सह सकता हूं अच्छा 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 तुम तयार हो जाओ मैं जा वादर खुरता हूं एक्स्पिर मी नरीस आप गर में है जी नहीं वो तो बाहर गया है लेकिन आप आये अंदर आये बस अभी आता ही होगा वो मैं जी कुछ काम था उससे बस उनका शुक्री आदा करने आया था उन्होंने हमारा बहुत बड़ा काम निप्टा दिया अच्छा यह सुनकर तो बड़े खुशी हुई दरसल हाद बापको अपनी आवलाद की तारी सुनकर खुशी होती है आप उनके पिता हैं आप चायवाई पेंगे जी नहीं मैं जल्दी में हूँ बसी लिफावों ने दे रही जीए जरा समालक रखिएगा दस हजार रुपे हैं दस हजार रुपे किस बात के आप से छुपाने से क्या फायदा आप उनके पिता हैं समझ लिए यह मावजा है जो उन्होंने हमारे लिए किया है मावजा साफ साफ क्यों नहीं के दाब रिश्वत दे रहे हैं और आपका बेटा रिश्वत ले रहा है क्या आप बक्ते हैं आप वो मेरा बेटा है इमानदारी हमारे खांदान हमारे पुरोजों की घुटी में पली है जनाब मैंने तीस साल नौकरी की है हजारों लाखों इन हातों से गिले हैं किसी माई किलाल की हिम्मत नहीं हुई मुझे रिश्वत देने की जुड़त लक्त करें उठाके ले जाए इस पास की कमाई को और हमें अभी पुलीस में ख़वर देलता हूँ थैंक्यो नरीश साहब आपके घर बलाकर बहुत उतकी अगर आप थोड़ी देर और आते तो यह साहब मुझे जेल बिजवा देते थैंक्यो पेता जी आपको क्या जूरत है मेरे ओफिस के काम में दखल देने की आपको मालू है नहीं घर कैसे चला रहा हूँ कि इमानदारी से रोटी मिल सकती है पकान ख्रीदा जा सकता है बच्चों की फीस कपड़े लगते यह घर गरस्ती चलाने के जिम्मा मुझ पर है आप पर ने यह मेरा मेटा बोल रहा है पेता जी भूल जाई हो देने कि अब शराफत इमानदारी ने चलनी के बदले में मेडल मिला करते थे आजकल भूक और बंदामी मिलती है जिंदगी भर की मेहनत और इमानदारी के बात आपको क्या मिला मैं बताओं बेटे क्या मिला मन की शांती मिली इज़त मिली मैं सर उचा करके चल सकता हूँ जो आज की तुम्हारी इस नई पीड़ी के नसीब मिली ठीक है यह आपको ख्याल होगा अगर आपको इस घर में रहना है तो आएंदा से मेरे काम में दखल मत दीजिए तुमसरे लबजों में तुम मुझे अपने घर से निकाल रहे हो बेटा ठीक है मैं खुद यहां रहना नहीं चाहता जिस घर में मान मर्यादा नहों जिस घर में पाप की कमाया आने लगे उस घर का पानी पिना भी मिल्म तुम्हें जरूर मालू होगा पिताजी कहां गए वो तो मालूम है बंबे गए बंबे गए लेकन उनके पास पैसे कहां से आए मैंने दिये तुमने दिये कहें से चोरी किया है क्या लो चोरी करने की जरूरी क्या है भावी ने चंदर के फीस के पैसे दिये थे वो मैंने मामा को दे दिये चन्दन की फीस के पैसे तुमने पिताजी को दे दिए तुम और क्या करता...? कहांव से लगता पैसे...? तुम हम शर्म नहीं आ Platzी बच्चे की स्कूल की फैसे दी कल अगर उस निकल दिया तो वोहो तुन निकाल देंगे तो क्या बुरा होगा पढ़ लिके तो तुम ही जैसा बन जागा बखवास बंद करो प्रभू प्रभू यह तुन्हे अच्छा नहीं किया बहुत बुरा किया तुन्हे बहुत बुरा किया? और यह दोनों भाई तुम मामा मामी के साथ जो बरताव करने वो अच्छा करने कल इनके अपने बेटे इनके साथ ऐससा बरताव करेंगे तो फ़दा चलेगा निकल जा अरे तेरा घर कौन सा मेरे मामा का घर है अगर मेरा मामा मुझ्टे क्या रखएख चली जा रहा तो चली जाओंगा बनी मामा अरे शुकला, क्यों, आज फिर भावी की याद आ रही है क्या, देखरी यार, फोन करने से तो अच्छा है, एक बार मिली आँ, आखर बंबाई हाई क्या, ने ने डॉक्टर, वो बात नहीं, मुझे तुमसे एक सला लेनी है, सला, बोलो, डॉक्टर, मैं सोचता हूं, कोई काम छूटी-मोटी नौक्री है, अरे, चारी उमर काम किया है, बच्चों को पढ़ाया, लिखाया, अब वो अपने खाते कमाते हैं, तुम अब बगवान का भजन करो, अगर आज मेरी आउलाद होती, तो क्या मैं काम करता, अब अपने बच्चों के बारे में तुमें क्या बता फिर बच्चे होते हैं, माबाप एक-एक दाना चुन-चुन के लाते हैं, और अपने बच्चों को खिलाते हैं, और फिर बच्चे बड़े हो जाते हैं, और एक दिन भुर से उड़ जाते हैं, अपना खांसला तक फूल जाते हैं, यह तो कुद्रत कान लिखा कानून है, द मैं तुम्हें क्या बता हूँ डॉक्टर, मुझे नौकरी की सक्सरूत है बताने की जरूरत नहीं, मैं सब समझ रहा हूँ फिर तुम अपने आपको देखो, काम करते हो, किसी के मौताज तो नहीं हूँ न और फिर आज भी, तुम्हारी पत्नी तुम्हारे साथे रहती है मैं समझता हूँ डॉक्टर, जवानी में पत्नी की इतनी जरूरत नहीं होती है जितनी बुडा पह में होती है अजी सुनते हो, कब से इंतिजार कर रही हूँ, खाना तो खालो दिनके तीन बज गया है तीन बार गरम कर चुकी हूँ, भगवान, ऐसी ग्रस्टी किसी के पल लेना पड़ है तुम्हारा बस चलाए तो मेरी खाट रसो इस गर में डाल दो अरे दो रोटी सेंग देती हो, तो कौन सा असान कर देती हो, असमान सब पर चड़ा रखा असमान सब पर चढ़ा रखा है तुमको खाना हो तो खालो क्या कहा तुम जानते हो ना कि तुम्हें खिलाए बिला मैं नहीं खा सकती हूँ इसलिए मुझा धौस जमा रहे हो, क्यों तुम्हें अपने पेज की परवाह नहीं, तो कंसु कं मेरा तो ख्याल करो और ये मैं ही हूँ जो तुम्हें साथ निबाय किये चली जा रही है ना आगे देखती हो ना पीछे, जब जाए टोपी उतार के रख देती हो इतना भी श्यालनी एक शरीफ आदमी सामने बैठा है दंदर आते हो चली आती हो, जाव नहीं खाता अरे नहीं खाते तो मत खाव मेरी बला से, नहीं खाते जो, दौक्टर आज तुवारी जिन्दगी से मुझे जलन हो रही है मेरी धर्म पतनी के कारण जलन हो रही है, मैं तो परिशान हो गया उससे कुछ भी हो, डौक्टर, तुम हो बड़े खुशनसीब आदमी अरे भाई, जैसी भी है, तुवारे साथ तो है अरे तुम फिर आदम की? अरे खाना नहीं, खाया तो नास्ता तो कर लो, खाली पेठ हवा भर जाएगी लो, पकलो भी भाया, तुम भी खाओ यह शुक्रिया भावी, मैं खाना खा के आयो अच्छा, तो यह लो मिठा मैं जानती हूँ, तुम्हे मिठा बहुत पसंदे वा, किस शुब घड़ी में पहुंची हैं, Bombay ट्रेन बंग, टैक्सी बंग, बस बंग, Bombay बंग कम से कम अपने भाई को तो लिख दिया होता, वो मैं स्टेशन आ जाते लिने और यह मुसीबत मुझे नहीं उठानी परती मैंने इसी नहीं लिखा कि मैं आपने भाईया को सब्सक्राइश देना चाहती थी मैं सब्सक्राइश देना चाहती थी, और हमारी तो जान किया पड़ी अब इससे घबर आ गए मिस्टार, जब ग्रेस्टी का बोज उठाना पड़ेगा तब पता चलेगा पर तुम्ही कमर मट कहां जा रही हो, कुछ करो ना कितने अच्छी हो तुम, इतना बोज उठाने के बाद भी तुम्हारी नजर मेरी कमर पे है Thank you very much You are most welcome अरे माजी, आप बरतन दो रही हैं, लाइए मैं दो देती हूं जी दो बहुत आप अच्छी है ना, मुझसे कहोता मैं कर लेती अब अच्छी मैं करती हूं माजी, पता है, कल रात को मुझे बहुत दांट रहती कह रहे थे, किसी माई है अगर वो इस तरह दिखे, कि तो क्या सुचेगी ठीक ही तो कह रहे थे ठीकिन माजी, मैं जबान की कड़वी जरूर हूं ठीकिन तिरसी बहुत अच्छी है होता है ना, माजी, अगर दो बरतन होना तो वापसे जरूर तकराते हैं आप अभी तक खड़ी हैं, जाई आप आराम कीजे जाए ना, माजी, मैं कर लूँगी आपको फिकर कने की जरूरत नहीं घब रही है मत महराज अपना पूरा इंफुलेंस लगाकर अच्छे नमबरों से आपको पास कराऊंगी अरही मेरे बात वो तो आपके माताबी तो मुझे देखती ही पसंद कर लेंगे अच्छा जी इतना यकीना खुद पर तो इस बात पर हो जा एक ठीच-ठीच-ठीच, फोन पर ऐसी बात नहीं करते अच्छा मैं रखती हूँ ऑके बताओ तो हमें भी तो कुछ पता चले क्या नाम है उसका मुझे नहीं मालूप अरे वाँ अभी तो बड़े हंस उसके बाते कर रही थी बेटी, उसे कभी घर पर बुलाओ हम भी तो देखें मा बोल बेटी मा, कल अजय ने अपने घर पर मुझे बुलाया है मैं जाओ अच्छा, तो तो उसका नाम अजय है ओ मा बेरी बेटी बाब बाब, क्या मा बेटी का प्यार हो रहा है सुदा, एक कप गरम-गरम चाय पिला ना हाँ भी ले हाँ मा, कल घर में एक पाटी है माने अपने बॉस को और ओफिस को कुछ लोगों को चाय पे बलाया और मैंने उन्हें कह दिया है कि मेरी मा के हाथ के बनी हुई चीज़े खाएंगे तो उम्लिया चारते रह जाएंगे बाइया, मैं भी अपनी पसंद की दोचा चीज़े बनाऊंगी आप कुछ लेंगे आप कुछ लेंगे आप आप लेंगे तुम मेरी चिंता मत करो बेकी, महमानों का खाल रखो जा लीजे न, एक पूलीजे हलो मा साथ हलो मन्जीत बाबू हलो सुधा देखो कौन आया सर, आनमेती देर होगी ट्राफिक जड़ा है, रास्ते में जादा और एक, नहीं, देखो कैसे बाद कर रहा है यह मेरी पत्नी सुधा है और यह हमाई बॉसर वर्मा साथ और यह उनके बेटे मन्जीत बाबू नमस्ते मैं तो डड़े गए थी, सोचा पता नहीं आप आएंगे या नहीं आएंगे क्यों बही आजी क्या बात है मैंने तो इससे आने का वादा किया था बढ़ा लों का क्या भुरूसा वादा क्या भूल गया अजी सुदा वर्मा साब ऐसे नहीं है अपने आपने बहुत ख्याल रटते हैं अभी तुम इने रोक रखूगी या अरे इनका अपना घर है आये वर्मा साब आये सीमा यह वर्मा साब नमस्ते यह मेरी भेएन सीमा अभी ने निटाल से बिया का एक्जाम देकर आये और सबसे बड़ी खूबी यह है कि गाती बहुत अच्छा अच्छा वाद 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 आये वर्मा साब आये हलो अच्छा सुनिये आपके बाई साब कह रहे थे आप अच्छा गाती है अगर कोई आपके कहीं कि मैं बहुत अच्छा रूती हूँ तो क्या आप मेरा रोनसीना पसंद करेंगे बाभी जी देखे ना हमने तो इंसे बहुत रिक्मस्ट थी हमारी बाद तो नहीं मारती है क्या हुआ जर आपी कहीं गाना माना सुना दे आपी में रोलन का जाएगी जरूर वो बर्मसर माना सीमा जब मंजीत बाभी इतनी जेट करें तो गादो ना नहीं बाभी कुछ खासवात हो रही है लगता सीमा की बाभी ने उसे गाने के लिए मना लिया है में नाबनू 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 ए में नाबनू नाबनू दी inging गोल मीया बाजू तकी हाँ वोही पीस है बच बने थिये मैं तो दरूरे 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 मैं ना बोरू ना बोरू ना बोरूरे बोर्द करते ना बोरूर थी जनया थानित Looks AI वोरूर जन्रे धार हीवश करो दिये जन्या तरूर रिरो बोरूर वोरूरण विरूर मैं एकड़न मैं कुछ से भारे अख्या हमारे करती भत ये बाते तुभारे लाख जगन दारे मेरो निंतक्ति सू कोई जादू हमने है चलाए मैं न बुरू न अबनू न बंदे मैं ता जोलू रे रनू जोलू दे कर दोलू ये छarksटी कर दोलो शहती कर दोलो कर दो जादू जीवन सारा, यूही गुंसारा मोरे मेरी या, भूंदे की नारा संग संग पवन के बंची बंदे आमी वाले यकता, आभीता मैं ना वरू ना वरू ना वरू ना वरू ना वरू दे मैं तो लोलू, आरे लोलू, भूंदे नरेश वही तुम्हारी बेहन थो हमें भारी थांक्यू सर्थ थांक्यू मंजीब को तुम जानते हो उना समझ है, थोड़ा कर जिम्मेदार है अगर कल उस पे जिम्मेदारी डाल दी जाए तो सुधर भी सकता है वरू सब मैं समझाने मेरा मतलब है अगर उसकी शादी सीमा जैसी पढ़ी लिख्की और समझदार लग्की के साथ हो जाए तो उसके जिंदी सुधर सकती है इसमें मुझे कोई जल्दी नहीं है सोज समझ के जवाब देना मैं तो कहती हूँ के इस रिष्टर से वरमास के घर आना जाना रहेगा इतना बड़ा कारोबार है उनका और सीमा से शादी के बाद वो लोग तुम्हें अपना मैनेजर बना लेंगे सुधा मंजीत अच्छा आद्मी नहीं है आफिस में लोग उसके बार में क्या-क्या बगते हैं और फिर मैंने अपने आखों से उस लड़की उसे फ्लर्ट करते देखा है चान मेरी पैसा हर एप को छुपा देता है और फिर कौनसा ऐसा मर्थ है जो शादी से पहले यह मामूने ही मारता लेकिन सुधा हमें सीमा की रहे लेनी चाहिए अगर आप इसी तरह सोचते रहना तो बन चुका आपका कैरियर लड़का इतने बड़े घरका है पढ़ा लिखा है और फिर सुसाइटी में इज़त है उनकी सेमा तुम्हारी चोटी बहन है अगर तुम समझाओगे ना तो मान जाएगी कोशिश तो करके देखो जाला जी यह सवाल मुझे नहीं आता निकाल दो न अरे बेटा चश्मे के बगएर तो मुझे तू भी नज़र नहीं आता एक काम कर वो मेरी कोट की जेव है न उसमें मेरा चश्मे लिया जा क्या हो आरे जाना जी आपका चश्मा तूट गया हां? चश्मा तूट गया अरे इस तो बहुत ही पुरा हुआ पेटा तेरी मा तो मुझे कच्छा ही खा जाएगी अरे इस चश्मे के बगएर तू मुझे अंदा ही समझो पेटा गब रही ही नहीं दादाजी मैं मम्मी से कहएगा आपको नहा चश्मा बनवा दूँगा मामी मामी अरे नहीं बेटा मम्मी को बचानी की जरूँगा क्या है चंदन ममी दादाजी के चश्मा तूट गया पिताजी आपने चश्मा तोड़ आला थोड़ा नहीं बहुत तूट गया ऐसे भी क्या लापर वाही अरे नहीं बेटाजी को गया चश्मा तो मुझे जूड़ा है अरे नहीं नहीं देगे अपनी ममी के साथ इस तरह बात नहीं करते है बच्चा है वह कोट की जेव से ये चश्मा निकाल राथ था गिरिगा आपने इसे चुने क्यों दिया चश्मा कोई बच्चों का खिलोना तो नहीं अ ऐसे कुसूर तो मेरा यह है लेकिन किसमत से ये फ्रेम बच गया है काश तो 15-20 रुपय में लग जाएगा 20 रुपय 20 रुपय आपको कुछ नजर ही नहीं आते आप तो ऐसे बोल रहे हैं जैसे पैसे पेपर रोकते हैं आप कुछ दिन बिना चश्मे के गुजारा कीजिए जब पैसे होंगे तो नया बनवा देंगे हाथ पे हाथ धरे बैठे रहते हैं और रोज रोज कोई नया खर्चा मेरे पास इसमें दो रुपए चर्शा जमाएं यह आप रख लो जब मुझे तुफीन का पैसा मिलेगा मैं आपको लाकरत देंगा और जब 20 रुपा जमाँ जाए तो साथ बादा जाकर आपका जिश्माली आएंगे और मम्मी को तो पता ही नहीं चलेगी तो इसे समाल के रहे यह तो तेरी पुझी है रहे अपने बुडे दाना पे इतनी दॉलत मत लुटाया कर मेरा क्या है अगले मैनी दूस्रा चश्मा आगाएगा जराजी आप रो रहे हैं ना नहीं मैं तो मैं था रो रहा हूँ अच्छा अच्छा मां तुम्हें चलते हूँ जा बिटी वो भी तेरी राह देख रहे होंगे नमस्त बावी जी, जीते रहूँ बेटी, हलो, अरो बेटी, काई बार जा रहिए, पूना जा रही है, अपने पिताजी के पास, वा, क्या इतने पार की बात है, आज पुना में रेश से में भी जा रहा था, रास्ते में सोचा, आप लोगों से मिलता हूँ, चला जाओ, तो सि इसमें तकलिफ की क्या बात है, गाली तो यूगी जाई रही है हाँ सिमा, चली जाओ ना, क्यों माजी, क्यों हर्च है? हाँ बेटी, चली जाओ, आराम से पहुंच जाओगी अच्छा मा, जात्यू, अच्छा लाइए मैं ले लेता हूँ, इस और राइट, आईए मैं फॉतल ब्लूडाइम। में ठहरा हूँ, अगर आप मिलना चाहे तो मिलने की बजा है? बज़ा तो आपके नरश भाइ साभी बता सकते हैं वह आपकी और मेरी शादी तेकर दा चाते हैं देखिए, नरश भाइया ने अपनी शादी अपनी मर्जी से की है मेरी शादी होगी, मेरी मैंसे, समझे, बाइ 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 अरे हाँ, सीमा वीटिया तीता जी कैसी हो तू? अच्छी हो कब आई? अभी आई अच्छा अच्छा बब्बे में तू अपनी माल से तु मिली होगी कैसी है? आपके लिए चिक्ची दिये अच्छा अच्छा यह तुमारी मा की दूसरी चिथी है जो जिंदगी में उसने मंहें लिखिये आपको चिश्मा कीदर है? ठीज्टिया यह तुमारी मा की चिथी है ना बाद में आराम सब्लग सीमा आई भावी ज़ा वीडिया जा प्रपुषेट क्या लख राकमनी तेरे कोई मिम्सा मिलने को आया मेरे को रॉंग नम्म हुँगा यार कहीं और देख मैं मा कसम बोलता है मा कसम तेरे को मिलने कोई आयगा चल सीवा तुम यह लेकन यहा अपने प्रोभ वहिया से मिले आया हूं लेकन यहां इस गैरेज में अपने बड़े बहिया के शांदार आपिस में जाकर इतनी कुशह नहीं होती प्रोभ वहिया जितनी कुशह आकर हुई बड़ी बाते बनाने लग गया है शादी हो जाएगी तो नानीमा बन जाएगी है चला बैट बदा क्या हाले जारा समझ भी नहीं आ रहा है प्रोभ वहिया मा और पिताची के हालत देखकर मुझे ऐसा लगता है क्या हुआ उनकी हालत को सब मज़े में हैं बेटे कमाते हैं बहुए पकाती हैं बैटके खाते हैं और आप तुम्हारे हालत भी देख रहे हूँ अरे मेरे हालत को क्या हुआ इससे पहले तो बेकार था आप तो कार वाला हो गया हूँ देख कितनी कार है मेरे पास एक, दो, तीन, चार वहाया, तुम लाग चुपाओ लेकिन तुम ही मेरी ताराओं के लिए अंदर ये अंदर जलते रहते हो रूते रहते हो तो कुछ हो उन्या मैं, इस उमर में अलग कर दिया दोनों को ऐसे बेटों से तो दुश्मन अची है जो मारते हैं तो जान से मार डालते हैं यूँ खुट-खुट करते हैं, एक-एक चीज के लिए तरपाते नहीं और मैं भी तो किसी काम का नहीं, बड़ा लिखा होता है तो शाहत उतके किसी काम आसा हूँ तुम कुछ नहीं कर सकते भाया लेकिन कुछ करने की भावना तो है यह जरूर नहीं आत्मी क्या करता है वो क्या करना चाता है और भाया, मैं भी तो तुम्हारे साथ हूँ सीमा तुम इन बातों में मत पढ़ो तुम अपने पढ़ाहे लिखाए करो तुम लड़की हो, तुम करी क्या सकती हो अच्छे यह मैं लड़की हूँ भाया लड़का होती तो अपने भायों की तार उनके सिंके भर्बत करती थी तो भाया मैं वादा करती हूँ मुस्से जो कुछ भी बन पढ़ा मैं उनके लिए करूँगी अपनी, अपनी जाद दे कर भी मैं महर के लिए कौन? सीमा आव बेटे, आव आप अभी तक सोय नहीं नहीं बेटे आव बेटे, आव क्या बात है? मुझे, मुझे आपसे कुछ कहना है ठीक है मुझे भी तो तुमसे कुछ कहना है पूछना है आज दिन में तो वक्त ही नहीं मिला अब बेटे, आज पहले ये बता तेरी पड़ाई लिखाय कैसी चल रही है तो वाँ खुश है न? मैं सरसेच बुल भी तजे और नहीं तो अपने पिता से जोड़ बुले ही मैं वहाँ बहुत खुश थी लेकिन, लेकिन मैं यहाँ खुश नहीं हूँ क्यों बेटे? आप दोनों के लिए पिताजी इस बार आपको देखकर ऐसा लगा जैसे आप बहुत बुले होगे पहले, पहले आप कितने खुश नज़र आते थे आप ऐसे बात नहीं है रेटी मैं तो अभी भी बहुत खुश हूँ और पर बुरा तो मैं बुरा नहीं तो क्या जवान देखना आप जो हासी में अपना दर्ब छुपा रहे उसे मैं समझती हू पिताजी मावी आप कि طरह हस्ती है क्या मतलब पिताजी, ज़ी तरह आप मज़ेमें है यह ज़ी किसी तरह मावी खुश नहां है, हमारी बात चाहने तो बुरे बेकार आडवियों के बारें क्या बात करना है अभी तो हमें तुम्हारे बारे में तुप्सोच ना है तुम्हारा ब्या करना है नेरा ब्यार क्यों? क्यों? तुम्हारा ब्यार होगा तुम अपना घर बसाओगी गरहस्थी संभालोगी यही तो धर्म है ने दी ठीकी तो है आप लोग की तरह मैं भी शादे करूंगी मेरे भी बाल बच्चे होंगे और हम जब आपकी तरह बुड़े हो जाएंगे हमारे बच्चे हमें अलग कर देंगे जैसे मेरे भाईयों ने आप दोनों का अलग कर दिया है यही तो धर्म है है न अभीता जी? क्या पागलों जैसी बातें करें यहूँ मैं सब कुछ समझती हूँ, मैं बच्ची नहीं हूँ हम लोगों के लिए आप दोनों ने क्या क्ष्ट उठा है और उसके मदले में आपके दोनों बेटे आपके साथ क्या सुलुक करें मा मा वहाँ दीन राहत काम करती है आप आप सिगरेट के ठुकरे ठुकरे करके पिते हैं और वह भी प्रभु वयाने कराते हैं तूटे हुए चश्मे के साथ काम चलाते हैं पिताजी, मैं सब कुछ समझते हूँ बंबई का घर इतना छोटा नहीं कि आप मा के साथ ना रह सके लेकिन बड़ा भाई नहीं चाहता यहाँ यहाँ आपके पास मा रह सकती हैं लेकिन छोटा भाई बोज उठाना नहीं चाहता मुझे मुझे भाईयों पे शर्म आती है पिताजी, मैं सोचते थी जब दो आपनी विया करते हैं तो मौत ही उन्हे अलग कर सकती है लेकि मेरा खायल गलत है बच्ची भी अपने माबा पो अलग कर सकती है अपीताजी अई बड़ी, रो मत तू रोएगी ने तू मुझे तू होगा बड़ी आज सो पुच्छे आज सो पुच्छे नहीं यार, कल की रस में मजा नहीं आया यही कोई 20,000 जीता कमें यार कोई आया है आल कॉल यह आप आप? आप किसी और का इंतिजर कर देते है नहीं तो किसी का भी इंजार नहीं था आये न बैठे आप क्या लेंगी? थंड़ा या गरम? मंजीत बापो मैं मैं आपसे कुछ जरूरी बात करने आया हूँ कहिए न आप आप सचमुझ मुझे शादी करना चाहते है सचमुझ? यह मेरे जिन्दगी की पहली और आखरी ख्वाहिश है आप नहीं जानती मैं आपको कितना चाहता हूँ मैं जानती हूँ आप मुझे कितना चाहते हैं लेकिन मेरी एक शर्त है एक शर्त? मुझे तो आपकी सारी शर्ते मनजूर है आप पता ही तो सही शादी की बात मेरी माता-पिता मेरे साथ रहेंगे यह भी कोई कहने की बात है आपके बाता-पीता, मेरे बाता-पीता के सवान है हमें बुजून को कसाय बिल जाएगा ठीक है बस, मुझे अपनी माबाप की खुश्च चाहिए और मुझे आपकी अच्छा, मैं चलती हूँ मामी, कौन? मैं हूँ, प्रभू कौन है? हाँ, मैं हूँ प्रभू हाँ तू, तू खिर किसे क्यों आया रहे? तूने कहा था ना, कि दरवाजे से अंदर ना, इसलिए खिर किसे आया हूँ तू ना, तू पगला है, बेल खोल पगला हाँ, मामी, इस अकलवालों की दुनिया में तू मुझे सब पागली अच्छा मामी, ठीक, मैं तेरे लिए ख्यला है, मिठाई का डब्बा तुझे बहुत पसंद है, मेरी पहली पगार का है और मामी, प्रभू को कभी गनत न समझना है हाँ, यह देख, तीन सो रुपए तीन सा रुपए मैंने चोरी नहीं किया, मेरी पगार का है मैंने नौकरी कर ली, गैरेज पर एक ड्रेस ठीटे रोखो बेटा माम रोखो खर, नहीं पूछूँगी यह नहीं पूछूँगी कि वो कैसे है अगर पूछूँगी तो तु मेरा दिल रखने के लिए जूट बोलेगा और अगर सच बोलेगा तो शायद शायद मैं सहन नहीं कर सकूँगी बस मामी तु जल्दी से ठीक हो जा इन पैसों से दवाई मंगा लेना और मेरे पास कुछ और पैसे जमा हो जाएना तो मैं आकर तुम्हें यहां से ले जाऊंगा मैं चलता हूँ कहीं उन लोगोंने सुन लिया तो फिर से जग्रा हो जाएगा तो फिर आएगा ना आऊँगा आऊँगा जरूर आऊँगा अपनी तपेज के खायर रखना बहुत इच्छी पार्टी थी लेकिन तुम लोग क्यों ने आया थे क्यों सुधा रामा मैं तुछे बात में फोन करती हूँ तुम्हें में जेब से रुपे निकाले थे क्या क्या आप बात कर रहे हैं अगर मुझे रुपों की जरुथ होती तो आपसे मांग लेती और अगर जेद से निकाले होती तो क्या कहने देती कमाल है जेब में रुपे रखे हुए थे पताने किस ने निकाल लिया कितने थे 2.500 रुपे थे 2.500 रुपे अच्छा हुआ एक तो घर में पहले ही तंगी चल रही है और आप है कि इतने बेपरवा है पताने कहा रहा गुड़ निकी तुमने डड़ी के रुपे कहीं देखे है नहीं ममी लो समझ में नहीं आता घर में कोई और है भी तो नहीं कैसे दबस है माजी फीक हो बहू क्या हुआ कुछने माजी देख रही थी कपड़े बहुत मैलो गये धुलने नहीं डाले धुल जाएंगे मैं भी कितने सुथ हो गई हूँ चदर कितनी मेली हो गई है और गिलाव तो दिखो कितना मेला हो गया डैड़ी रड़ी मेरे पत्ते लगा दीजीन एक मिनिट बेटा याड़ी एक मिनित तो लगेगा फो सुन्ये क्या है पैसे मिल गए क्या क्या कहूं, कहूंगे तो मैं बुरी बनूँगी साफ साफ कहो, पहले ना बुजाओ तुम्हारी माँ क्या बक्ती हो सुदा मैंने कहा ना, मैं कहूंगे तो तुम भी लाल पिले हो जाओगे लेकिन आखों देखी मक्षी निगली नहीं जा सकती क्या बोलो भी मैंने अपने आखों से देखा है आजीने तक्के के नीचे छुपाकर रखे है चीची देखकर मैं तो शरम से पानी पानी हो गए तो बाग क्या समाना आया है भाई तुम जानो और तुम्हारी माँ चोरी करे या चकारी करे मैं ठड़ी पड़ाए घर की मैं कौँगी तो कौँगी के मैं भाई जाने कोई किसी पर कैसे विश्वात करे नहीं नहीं सुदा ऐसा नहीं हो सकता मैंने कहा ना मैंने अपने लेड़ी आपकी रुपे मिलके बातरूम में पड़े थे नास्ता तयार है दादी मा, दादी मा कौन? निक्की दादी मा, मा बहुत बुरी है ठी बेटे मा को बुरा नहीं कहते दादी मा तुमको मालूम है मम्मी क्या कहती है कहती है दादी माने चोरी की क्या? दादी के रुपे चोरी होगा खेला तो मम्मी ने सूचा तुम्हारे तक्रिय के नीचे रखे हैं न, पर वह चोड़े तोड़े हो गए, बातरूम में धर पड़े थे, अब हो गड़ी में देखे हैं बहु बस यही अकसर बाकी रह गई थी, के तुम मुझे पर चोड़ी का इल्जाम लगाओ लोग हमारे नामों की कसमे खाते थी, आज तुम्हारे पिता जी सुनेंगे तो क्या कहेंगे, के उनकी पत्नी, चोड़, माँ मैं बेटी से बहु बनी, बहु से माँ बनी, मा से सास और यहां आकर नौकरानी बन गई, फिर भी मन उप नहीं की, मैंने सोचा, कि मेरे ही बच्चे हैं, अपने बच्चों की सेवा करना हर माबाब का फ़ाई, मैं बीमारी की हालत में चुटी रही, लेकिन, लेकिन इसके बदले में, मुझे क्या मिला, यही ना कि मैं चोड कहला ही, नहीं नहीं, अब मुसे बरदाश नहीं होता, अब मुसे मा, मैं तुम्हे इस हलत मनी जाने दूगा, मुझे रोकोगे नरेश, तो मेरी लाश देखोगे, बफू, तलाशी लेनी होती लेलो, चाहू तो पुलीस को बुला लो, हाँ, बफू, बफू मुझे इतनी सो रुपए दे गया था, लो, लोई से भी रख लो मा, मा, मा अगर मुझे मरना ही है, तो मैं किसी सड़क पर जान दे दूगी, लेकिन, लेकिन इस घर के जट के निचे मरूगे भी नहीं, नरेश मैं मरूगे भी नहीं अरे बेटे, स्टेशन का रास्ता किस तरफ है, मा जी आप यहां से सिद्धे चले जाएए, उसके बाद बाय हाथ की तरफ मोल जाएए अच्छू थिर थे बातना खुछ बातना दे से सटो खाल्फूर अजय शादिक्राश्य लेकिन इसे रहता हैं सीमा अगर तुम्हारी माँ को पता चल गया कि तुम हमारी खादर अजय से नहीं मनजीद से शादी करने को तयार हो तो तो क्या सुचेगी वो ने मेटी नहीं, अपने बोडे माबाप के खादिर कोई तरह अपनी जन्गी बरबाद करता है पीता जी, अगर बच्चों को पाल पोस कर बढ़ा करना माबाप का फर्ज है तो बुडा परमे माबाप की देखभाल करना बच्छों का फर्ज है सुना जे, इसकी बाते सुनी तो से, कल की ये नन्नी मुन्नी गुडिया, आज हम बुडों का बोच अपने खंदों पर उठाईगे और फिर लोगों के घर बेटी पैदा होती है, तो उने दुख होता है क्या हमारे घर बेटा नहीं हो, अगर तुम्हारा खत मुझे वक्त पर लिए मिलता तो सीमा तुमने अपने आपी फैसला कैसे कर लिया, कि मैं जिम्मेदारी उठाने के काबिल नहीं हूँ इतना भी यकिन नहीं था मुझ पर खरीब आपने के पास और कुछ नहीं सही, लेने के थोड़ा साभी मान ही तो होता है उसे तो रहने दिया होता, सच कहता हूं सीमा, मैं तुम्हारे माता पिता को अपने इस सर आंखों पर बिठाता अचे पेटा, मुझे तुम पर भागमान हुआया है लेकिन पेटा, हावारी कुछ परंपरा है हम लोग बेटी की घर का पाने भी नहीं पीते है पेटाजी, आपका तारा है तार? पेटी, पड़ो मा के हलग बहुत खराब है, फोरण बुलाया है जा, मैं रच का तेलेगरा होना है? नहीं, संचल होस्पितल चाहा है संचल होस्पितल संचल होस्पितल चाहँ यह, पीताजी और सिमा कहां चले गए पस यह तारा है ता पड़ती है तार? मा श्पताल में? कंडिशन सेरियस? सर, सलोज बढ़ते जाए देखिए, अगर घंटे बर के अंदर-अंदर पूश्ट ना आया तो, आई मिन, के सेरियस है? यह देख सकते हैं सिर्फ आप और देखिए मरेश को डिस्टर्ग मत कीजिगा में के अवा वह देखिए प्रू़त कर दो कर दो कर दो कर दो यह ते निदे देखना था सरोजी में बहुत दुख उठाये हैने तुम उड़ा ना चाहते हो अधिन ना तुमने तु हमेशा मेरे दुख बाते हैं तुम्हाला मुझे कैसे दुखी कर सकते हो मैंने अगर मचबूर होकर कुछ दिनों के लिए तुम्हे खुछ सालग कर दिया था तु बेबस था अपनी आणाद के आदो बेबस अरे जिने जिखर का टुकडा कहा मैं अपनी आणाद को बद दुआ तु नहीं दे सकता सरोज लेकिन अब कभी मेरे दिल सुनते लिए दुआ भी नहीं देख लेगी कभी नहीं देख लेगी सुट रही हो ने सरोज अभी तो तुम्हे मा होने का फर्स पुरा करना है सीमा के हाथ पिले करने है अभी नहीं देख लड़का है साथी आया है और अब हम फेर एकठे रहेंगे प्रभू ने मेरे लोकर लगवा दिया बूलोगे नहीं सरोज हम दो एक दूसरे को देख देख के जीते देख करे नवे आया है के जानलोगे हुई अवेड़का है एक रह चाए के रहने कर दोगभ़का के लुझ वेड़्लिया मैं और अच दू़र्त प्राद है हुआ! तुम्झारी दोड़ी वार जो पुकिशक है! आवचे! ाइ तो, तो, हुआ आगे? एड़को और, इट दो झाल, इड़को कर दो एंसी माँ मा सीमा यह अचे है ना साम, कोई मिस्टर नरेश आई पताची, मा की तवियत कैसी है किस की ना पताची डॉक्टर ने सरो से मिलने की इजाज़त सिर्फ अपनों को दी दो है रुको नहीं उसको मौत के मौ में तदेखे अब उसकी जर्थी चिता देखना है अब तुम्हें तुम्हें शाहिद इसम का दुख होगा अब सरोष ठीक है पताची हमें मा को दिखतो लेने दीजे जिस मा का चेरा देख देख कि तुम लोग बोलना सिखे शकलें पेचानना सिखे अब वो चेरा मैं तुम लोगों को कभी देखने नहीं किना क्योंगी नहीं यह मेरा फैसला नहीं हुकम है शिता जी हमसे भूल हुई हमें माफ कर दीजी तुम लोगों को जनन देकर जो गुना मुझसे हुआ है उसके लिए भर्वान भी शाहिए मुझे माफ नहीं करेगा मैं माफ करने वाला कौन होता हूँ तुम जो यहास जो और भगवान नहीं मुझे या तुम्हारी माफ को कभी तुम्हारे कंडे की दिजर पढ़ जाए तुम्हास जो मामी मों बुलाया तुम्हास जो अविदाव बेटे शरूर अरे श्या क्या मेर श्या ताहर क्यों खड़े हो बेटे, मेरे पास लाओ बेटा बच्चों के तरफ उन फेरे क्यों खड़े हो बच्चे बुरे हो सकते हैं, लेकिन मा बाप ने है अगर अगर मा बाप बुरे हो जाएं, तो सुरिष्टी खतम हो जाएगी तुम्हे मेरी तदम झाली ताहर के तुम्हेगे तुम्हें वाप बुरे हो जाएगी कर दो कर दो